17 दिसंबर 1903 को एरक्राफ्ट का इतिहास हमेशा के लिए बदल गया जब राइट ब्रदर्स ने दुनिया की पहली सफल फ्लाइट बनाई, आप सुच सकते हैं कि उनका डिजाइन कितना सरल था, प्रॉपिलर एरक्राफ्ट को आगे बढ़ाता है, विंग्स लिफ्ट प्रेड हाई स्कूल ड्रॉप आउट्स द्वारा डेवलेप किये गए थे, उनका डिजाइन इतना सही था कि वर्तमान मौडरन एरक्राफ्ट भी फ्लाइट के सेम प्रिंसिपल का इस्तिमाल करते हैं, सबसे पहले एक एरक्राफ्ट के उडान भरने के लिए आपको पहले वोई जानते थे कि जब हवा एक कर्ब्ड सर्फिस पर बहती है तो ये एक लिफ्ट फोर्स प्रेडियूस करती है, स्पीड जितनी ज़ादा होगी, लिफ्ट फोर्स उतनी ही ज़ादा होगी हमले के एंगल में व्रिधी ने लिफ्ट फोर्स को भी बढ़ाया ये लिफ्ट कैसे जेनरेट होती है, ये दूसरे वीडियो के लिए एक टॉपिक है एरक्राफ्ट को आगे बढ़ाने के लिए दो प्रॉपिलर ब्लेड्स का इस्तिमाल किया गया था उन्होंने सेम एरफॉइल प्रिंसिपल से फिर से थ्रस्ट फोर्स प्रेड्यूस की थिन प्रॉपिलर ब्लेड्स एक क्लेवर डिजाइन चॉइस थी उस समय तक आम धरना ये थी कि एक एरक्राफ्ट प्रॉपिलर शिप के प्रॉपिलर जैसा कुछ होना चाहिए हाला कि राइट ब्रदर्स ने साबित किया कि हवा में एफेक्टिवली काम करने के लिए एक हाई स्पीड नेरो ब्लेड आइडियल चॉइस है इसके अलावा आपने देखा होगा कि ब्लेड्स ओपोसेट डिरेक्शन्स में घूम रहे थे ये एक और important design decision था इसके बिना aircraft को control करना संभव नहीं होता हम वीडियो के आखिर में इसके बारे में जानेंगे Blades engine द्वारा चलाए जाते थे जो wing पर होते थे aircraft उडाने के लिए आपको उडान के नीचे दिये गए force equations का पालन करना होगा एक aircraft design जिसने इन equations को satisfy किया Wright Brothers ने उस समय available सभी गलत lift data को छोड़ कर अपना खुद का lift data विक्सित किया Wright Brothers के wing में leading edge के पास top point था इस design ने उस समय इस्तिमाल किये गए center design में शीर्ष की तुलना में बहुत अधिक lift प्रेडियूस की अकेले एक optimized wing design के साथ ये aircraft जमीन से नहीं उठा होगा Wright Brothers ने महसूस किया कि मौजुदा heavy automobiles engines main villains थे उन्हें अपने power output से समझोता किये बिना engine को हलका बनाना था किवल एक शक्तिशाले engine ही aircraft को अच्छी speed दे सकता था जैसा कि पहले बताया गया है जितनी ज़्यादा speed उतनी ही ज़्यादा lift वे ऐसे किसी भी engine को ढूणने में असमर्थ रहे अपने mechanic की मदद से Wright Brothers ने अपना खुद का engine बनाया एक हलका 12 HP petrol engine नए engine के विकास से पहले ही Wright Brothers ने calculate कर लिया था कि उन्हें flight के equations को पूरा करने के लिए कम से कम 8 HP के साथ 200 pound से कम वजन के engine की जरुरत है वजन कम करने के लिए उन्होंने crank case को aluminium से ढख दिया उस समय में पहली बार उन्होंने crank case को काले रंग से paint किया ताकि उनके competitors को construction material के बारे में पता न चले आप engine से propeller blades में बिजली transfer करने के लिए इस्तिमाल की जाने वाली chain और SP rocket mechanism की details देख सकते है इस design के साथ proper airplane speed पर lift force gravitational pull को overtake कर लेगा और वे take off कर पाएंगे क्या आपने इस visual में एक rail track notice किया? ये Wright Brothers का एक और clever decision था वो जानते थे कि रेतीले इलाके में एक अच्छी airplane speed बनाना असंभाव है इसलिए उन्होंने smooth take off के लिए 60 foot लंबे rail track का arrangement किया Wright Brothers की main innovation successful flight controls का विकास था उन दिनों aircraft धुरकटनाएं एक आम समस्या थी और कोई नहीं जानता था कि उन्हें कैसे control किया जाए एक successful controlled flight के लिए rights को three axis में अपने aircraft को control करना था pitch, roll और yaw उन्होंने इस task को पूरा करने के लिए airfoil के principles पर फिर भरोसा किया हवाई जहाज को pitch करने के लिए right flyer के सामने elevator की व्यवस्था थी आप देख सकते हैं कि इस lever को move करके एक rope mechanism ने elevator के angle को बदल दिया अगर elevators उपर की और घुमती है तो airfoil principle के अनुसार उपर की और lift force होगी इस lift force द्वारा produced torque पूरे aircraft को उपर की और push कर सकता है aircraft की नाग को नीचे push करने के लिए उन्होंने बस reverse किया modern airplanes में elevators को पीछे की तरफ लगाया जाता है aircraft को roll कराने के लिए wilber right के पास एक शानदार idea था wing wrapping ये clear था कि wing को अपनी लंबाई के साथ गुमा कर एक छोर पर हमले का angle positive होगा और दूसरा छोर negative होगा ये spusht रूप से एक lift differential पैदा करेगा और airplane रोल करेगा चलिए इस animation पर एक नजर डालें और समझें कि right brothers ने practically wing wrapping को कैसे हासिल किया pilot अपने hip का इस्तेमाल करके एक cradle को control करता है जो बदले में इससे जुड़े दो अलग-अलग cables को control करता है cable movement एक clever mechanism के माध्यम से wing wrap बनाता है ये एक शानदार mechanism है हमें इसकी details को समझने के लिए एक अलग dedicated वीडियो की जरुरत है modern aircraft में lift differential generate करने के लिए ailerons का इस्तिमाल किया जाता है हाला कि जब right brothers ने पहली बार wing wrapping का इस्तिमाल करके aircraft को roll करने की कोशिश की तो परिणाम विनाशकारी था उन्होंने देखा कि rolling के साथ साथ airplane ने एक अंचाहा turn ले लिया उन्होंने इसे steering reversal problem नाम दिया इस phenomenon को अब adverse yaw कहा जाता है adverse yaw के पीछे की physics अब अच्छी तरह से समझ में आ गई है high angle wing region के उपर airflow high drag produce करता है दूसरी noke पर drag force कम है drag force का अंतर airplane को yaw बनाता है जैसा कि दिखाया गया है right brothers ने rudder arrangement की मदद से इस समस्या पर काबू पा लिया अगर aircraft इस तरह से yaw wing कर रहा था तो उन्होंने दिखाए गए अनुसार rudder को turn कर दिया इस तरह से कि rudder द्वारा produced, torque, adverse yaw torque को cancel कर देगा यहां right brothers ने फिर से चतुराई दिखाई जब भी wing wrapping होता था तब rudder को operate करना पड़ता था उन्होंने rudder और wing wrapping controls को एक साथ जोड दिया इन दोनों motions को एक साथ hip control से operate किया जाता था इन controls का प्रभावी धंग से इस्तिमाल करके right brothers aircraft को आवशक stability देने में सफल रहे विमान को उपर ले जाने या नीचे ले जाने के लिए pitch करें और विमान को banking करके एक smooth turn लें अब दिल्चस्प सवाल पर वापस आते हुए जो वीडियो के बीच में कहा गया था right brothers ने blades की rotation के लिए opposite direction का इस्तिमाल क्यों किया ये घुमने वाले पहिये के gyroscope effect को cancel करने के लिए किया गया था किसी भी rotating object में angular momentum होती है मान लें कि right brothers ने aircraft को same direction में घुमते हुए blades के साथ डिजाइन किया था अब pilot ने elevator को कम करके aircraft को pitch करने का फैसला किया elevators के कम होने से जाहिर तौर पर torque produce होगा जैसा कि दिखाया गया है हाला कि blades की angular momentum के कारण airplane उम्मीद के मताबिक उपर की और पिछ नहीं करेगा इसके बजाए ये दिखाये गए अनुसार एक unexpected side turn लेगा इस unexpected phenomenon को gyroscopic precession के रूप में जाना जाता है gyroscopic precession Newton के second law of motion के साथ पूरी तरह से अनुरूप है आप देख सकते हैं कि angular momentum में change की direction applied torque के equal है इस तरह के unexpected behavior को दूर करने का एक मात्र तरीका इसके कारण को नश्ट करना है spinning blades की angular momentum ठीक वैसा ही जैसा कि Wright Brothers ने opposite direction में दो spinning blades के साथ किया था ये जानना आश्चरे जनक है कि Wright Brothers ने अपनी limited formal education के बावजूद ऐसे detailed engineering points के बारे में सोचा क्या आपने notice किया कि aircraft के बीच में pilot की position नहीं थी अगर आप Wright Brothers के शानदार engineering कारनामों से surprised है तो क्रिपिया help बटन पर क्लिक करके हमें support करें हमें comment box में बताएं कि आपको क्या लगता है कि Wright Brothers ने pilot की position को थोड़ा off center करने का फैसला क्यों किया धन्यवाद